नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Small saving schemes, small saving schemes के बारे में हम लोग थोड़ी बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जानेंगे। पहली बात तो कुछ दिन पहले मैंने करंट अफेयर्स में न्यूज़ डिस्कस की थी, थोड़ी पुरानी हो गई है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि सरकार ने फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2021-22 फाइनेंशियल ईयर यानी 1 अप्रैल 2021 से ये जो जून एंड तक का क्वार्टर है, पहला क्वार्टर, इसमें जो इंटरेस्ट रेट मिलता है Small Saving Schemes के ऊपर उसको पहले कम किया, लेकिन बाद में ऐसा लगा कि इसमें पॉलिटिकल बैकलैश आ सकता है, कई सारे असेंबली और यूनियन टेरिटरी के इलेक्शंस आने वाले थे, उसके चलते अपोजिशन इनको गेड़े में ले सकता है। उस चलते फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने ये जो रेट कट्स हुए थे उनको वापस ले लिया। तो अभी के लिए Small Saving Schemes पे उतने ही रेट है जितने पहले थे। लेकिन इस सरकार के इस स्टेप से ये मालूम पड़ा है कि आगे आने वाले समय में Small Saving Schemes पे रेट कट हो सकते हैं। तो हम यहाँ समझने की कोशिश करेंगे कि ये Small Saving Schemes कितने प्रकार की होती हैं, कौन-कौन सी हैं, इनके फायदे क्या-क्या हैं, अभी के लिए किस प्रकार की सेविंग स्कीम्स अवेलेबल हैं अलग-अलग तबकों के लिए, उनके बारे में बहुत बेसिक जानकारी जो कि आपको पता होनी चाहिए। बहुत सारे लोगों को पता होगी, लेकिन आप में से ज़्यादातर लोग अभी पढ़ाई की स्टेज में, बहुत सारे लोग जॉब वगैरह कर रहे होंगे, वो उन स्कीम्स में इन्वेस्ट भी करते होंगे, बट जो नहीं करते हैं उनको एक बेसिक जानकारी उनके बारे में होनी चाहिए। इन स्कीम्स में इन्वेस्ट करने के फायदे क्या-क्या हैं, नेशनल स्मॉल सेविंग फंड का यहाँ पे क्या कंसेप्ट है, सरकार खासकर केंद्र सरकार और राज्य सरकारें इस नेशनल स्मॉल सेविंग फंड को किस प्रकार से इस्तेमाल करती हैं, इसको भी यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। और थोड़ा बहुत पॉलिटिकल एंगल जो रिसेंटली सरकार यहाँ पे डिसीजन लेके आई थी उसको भी यहाँ पे खंगालेंगे। तो हमने देखा कि इस हफ्ते की शुरुआत में Government ने it sharply slash the rates on all small saving instruments for the first quarter of 2021-2022, यानी 2021-2022 की फर्स्ट क्वार्टर यानी अप्रैल मई जून, इसके लिए Small Saving Schemes के जो इंटरेस्ट रेट है उनको कम किया गया। तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड का इंटरेस्ट रेट 7.1% से गिरा के 6.4% कम किया गया। मतलब कि ये जो रेट कट था वो 40 बेसिस पॉइंट से 110 बेसिस पॉइंट्स कम किया गया है, 0.4% से 1.1% कम किया गया अलग-अलग स्कीम्स में, जिसमें पीपीएफ जो कि काफी फेमस होता है, पीपीएफ बहुत पसंद आता है लोगों को। उसका रीजन ये है क्योंकि पीपीएफ में सबसे ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। ये अलग बात है कि पीपीएफ में कुछ लंबे समय के लिए आपका पैसा लॉक इन हो जाता है, लेकिन रेट इंटरेस्ट अच्छा होता है, इसलिए लोग पीपीएफ में पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। जो भी लोग जॉब करते हैं वो हमेशा ये सोचते हैं कि चलो यार कुछ पैसा तो पीपीएफ में डाल ही देते हैं। तो इस पीपीएफ को 7.1% से 6.4% किया गया, यानी 70 बेसिस पॉइंट्स यहाँ पे कम किया गया। उस प्रकार से और भी स्कीमों में रेट कट्स यहाँ पे हुए हैं।
लेकिन सरकार ने थर्सडे को डिसाइड किया कि जो इंटरेस्ट रेट कट हुए हैं इसको हम लोग विड्रॉ कर लेंगे। देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, union finance minister Nirmala Sitharaman ji की द्वारा interest rates of small saving schemes of government of India shall continue to be at the rates which existed in the last quarter of 2020-21। मतलब कि 2020-21 के लास्ट क्वार्टर में जो रेट्स थे, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च 2021 में जो रेट थे वही रेट आगे भी रहेंगे। मतलब जो रेट कट्स हुए थे उसको विड्रॉ कर लिया सरकार ने। तो अभी के लिए रेट्स कितने एग्जिस्ट करते हैं इनको देखने के लिए वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए दोस्तों, थोड़ा बहुत सेल्फ प्रमोशन में बीच में जरूर करता हूँ। चैनल को शेयर कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए अपने दोस्तों के द्वारा जो कि इस प्रकार की वीडियोस को पसंद करते हैं। क्योंकि यहाँ पे मैं जो सोसाइटी में हो रहा है, जो इकोनॉमी में हो रहा है उसके बारे में जनरल नॉलेज तो दे ही रहा हूँ, प्लस ये इन्फॉर्मेशन आपके एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से भी है। आपके कोई छोटे भाई बहन जो NCERTs वगैरह पढ़ते हैं, आप उनको NCERT की मेरी वीडियोस रेफर कर सकते हैं, Playlist सेक्शन में पड़ी हुई हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं इसलिए बोलता हूँ ताकि कोई काम का पर्सन आपके आसपास हो जिसको इस प्रकार की वीडियोस की जरूरत हो। ऑब्वियसली बात है कोई तो नहीं देखेगा, लेकिन जिसको लगता है कि काम पड़ सकता है आप उसको जरूर रेफर करें channel. Word of the mouth इसकी मार्केटिंग करें, that is one thing which I want for you. पसंद आए तो ज्वाइन भी बटन भी दबा सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। किसी ना किसी तरीके से कनेक्टेड रहने की कोशिश करता हूँ, चाहे फोटोज हो, चाहे आपके मैसेजेस के रिप्लाईज हो, चाहे वीडियोज हो। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, मेरे सारे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। यूट्यूब सारे नोटिफिकेशन को नहीं भेजता है। वापस आ जाते हैं, तो अभी के लिए जो रेट कट्स किए गए थे वो विड्रॉ कर लिए गए। तो जो लास्ट क्वार्टर था आपका 2020-21 का, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च 2021, उसमें जो रेट्स थे अलग अलग Small Saving Schemes के वही पे अभी एग्जिस्टेंट है। तो कितने सेविंग डिपॉजिट पे 4% का है एनुअल, एक साल के आप कह सकते हो Small Saving Scheme पे 5.5% का क्वार्टरली। आप कह सकते हो कि ये जो फिक्स डिपॉजिट वगैरह होता है उसकी बात कर रहा हूँ, 2 ईयर की फिक्स डिपॉजिट पे भी 5.5, 3 ईयर पे भी, 5 ईयर पे 6.7%, 5 ईयर के रिकरिंग डिपॉजिट पे 5.8%, ये सब क्वार्टरली कंपाउंड होते हैं। फिर सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, इसका ठीक ठाक है 7.4%, इसको भी काफी कम किया गया था, अभी के लिए रोक दिया गया है। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट आप 6.8%, पीपीएफ इसमें सबसे बेस्ट है 7.1, एक्चुअली सबसे बेस्ट तो आपका कह लीजिए सुकन्या समृद्धि स्कीम है, ओके। लेकिन सुकन्या समृद्धि स्कीम में आप सिर्फ बेटी के अकाउंट में पैसा डाल सकते हैं, वो भी केवल 2 बेटियों के लिए, तीसरी बेटी को बेनिफिट नहीं मिलेगा। मतलब पहले 2 बच्चे और दोनों लड़कियां होती हैं तो सुकन्या समृद्धि स्कीम का आप बेनिफिट ले सकते हैं। अभी आगे आने वाले समय में इसके बारे में भी बात करेंगे। किसान विकास पत्र 6.9% का रिटर्न।
तो कुल मिला के ये जो Small Saving Schemes होती हैं, अगर इन स्कीम्स को देखा जाए तो ये सेफ और अट्रैक्टिव इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस प्रोवाइड करती हैं पब्लिक के लिए, मोबिलाइज करती हैं रिसोर्सेज डेवलपमेंट के लिए। इसमें जो सबसे फेमस हैं, एक है नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, एक है पब्लिक प्रोविडेंट फंड, एक है किसान विकास पत्र और एक है सुकन्या समृद्धि स्कीम। इसमें सेविंग डिपॉजिट भी इंक्लूडेड है, मंथली इनकम डिपॉजिट है, कुछ टाइम और रिकरिंग डिपॉजिट्स भी यहाँ पे पाए जाते हैं। ये जो रेट्स हैं Small Saving Schemes के, इनको क्वार्टरली अनाउंस किया जाता है, मतलब हर चार महीने पे, सॉरी हर तीन महीने पे इनका इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है। और इनका जो इंटरेस्ट रेट होता है ना, वो Government सिक्योरिटीज की यील्ड के साथ जुड़ा हुआ होता है। अब आप बोलोगे ये क्या चीज है, तो ट्रेजरी यील्ड नाम का आपने कॉन्सेप्ट सुना होगा यूएस में। उसी प्रकार से Government सिक्योरिटी, चूंकि जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं यूएस के, वो Government सिक्योरिटी ही होते हैं, और जो इकोनॉमिक सिस्टम चल रहा है पूरी दुनिया का, वो कहीं ना कहीं यूएस से ही, यूएस के पैटर्न पे ही खींचा गया है। तो ये ट्रेजरी यील्ड क्या होता है या यील्ड ऑन Government सिक्योरिटीज क्या होता है कि भाई सरकार ने पैसा उठाया मार्केट से, उसके लिए उन्होंने Government ट्रेजरी बिल्स बेच दी या फिर कह लीजिए Government सिक्योरिटीज बेच दिए, ठीक है। अब वो ट्रेजरी बिल्स एक साल तक के हो सकते हैं, एक साल से ज्यादा की Government सिक्योरिटीज होती हैं, जी सेक्स जिसको बोला जाता है। तो इनको मार्केट में सरकार ने बेचा, उसके बदले में सरकार को कुछ पैसा मिल गया। जब ये ट्रेजरी बिल्स या Government सिक्योरिटीज मैच्योर होंगी तो सरकार को इनको वापस खरीदना होगा और उसके ऊपर इंटरेस्ट देना होगा। इंटरेस्ट सरकार कुछ कुछ समय पे देती ही रहती है, तो वो जो इंटरेस्ट देना पड़ता है उसको आप कह सकते हो ट्रेजरी यील्ड। कुल मिला के सरकार ने जो Government सिक्योरिटीज मार्केट में फ्लोट की, उसके चलते सरकार को जितना इंटरेस्ट देना पड़ा वो कहीं ना कहीं ट्रेजरी यील्ड बोला जाता है। अब समझिए यहाँ पे बात को, सरकार को बहुत प्रकार से पैसा मिलता है। सरकार जब Government बॉन्ड्स को, Government बिल्स को मार्केट में फ्लोट करती है तो भी सरकार को पैसा मिलता है। ये जो Small Saving Scheme में जब आप पैसा इन्वेस्ट करते हो ना, कहीं ना कहीं ये पैसा सरकार की ओनरशिप में, ओनरशिप तो नहीं कह लीजिए, बट सरकार के आप कह लीजिए कि निर्देश के अंदर ही रहता है। सरकार कहीं ना कहीं इन पैसों को लेके अपना इन्वेस्टमेंट मैकेनिज्म चला सकती है। कुल मिला के इस NSSF के पैसे से, अब देखिए Small Saving Scheme में मान लीजिए फिक्स डिपॉजिट में बैंकों के पास पैसा चला गया एक हजार करोड़ रुपए। अभी इस एक हजार करोड़ रुपए के ऊपर बैंकों को आपको ब्याज देना है, तो ये एक हजार करोड़ रुपए का बैंक क्या करेगा? हो सकता है बैंक इन एक हजार करोड़ रुपए के ट्रेजरी बिल्स खरीद ले या जी सेक्स खरीद ले, Government सिक्योरिटीज खरीद ले, तो फिर ये एक हजार करोड़ कहाँ चला जाएगा? सरकार के पास चला जाएगा। और फिर सरकार बैंक को इंटरेस्ट दे रही होगी, बैंक आपको इंटरेस्ट दे रहा होगा। मतलब Small Saving Schemes में जो भी पैसा आप पार्क करते हो, कहीं ना कहीं हो सकता है कि वो जी सेक्स में या ट्रेजरी बिल्स में इन्वेस्ट हो जाए। तो अल्टीमेटली वो पहुंचा कहां पे? अल्टीमेटली पहुंचा वो सरकार के पास। ठीक है भाई। तो वैसे तो देखा जाए तो इन Small Saving Schemes के ऊपर आपको जो भी इंटरेस्ट मिलता है ये किस पे डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है मार्केट पे। एक श्यामला गोपीनाथ पैनल भी बनाया गया था, किस पे? Small Saving Scheme पे। इस पैनल ने क्या सजेस्ट किया कि एक market linked interest rate system लेके आया जाए Small Saving Schemes के लिए। लेकिन कभी-कभी मैं आपको ये बता दूं, पॉलिटिकल फैक्टर्स बहुत मैटर करते हैं। आपको पता है कि जो Small Saving Schemes होती है ना, ये मिडिल क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो मिडिल क्लास का ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए, मिडिल क्लास के वोट अपनी तरफ खींचने के लिए कभी-कभी क्या करती है सरकार कि इन Small Saving Schemes के ऊपर जो इंटरेस्ट रेट है वो बढ़ा देती है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग उस पर्टिकुलर सरकार को वोट दें कि हाँ भाई इन्होंने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया Small Saving Schemes के, तो हमें फायदा हो रहा है। ओके, इन Small Saving Schemes में ज्यादातर स्कीम्स को एक दशमलव चौवन पोस्ट लाख, चौवन lakh, one point five four lakh जो पोस्ट ऑफिस हैं हमारे देश में, उनके थ्रू ऑपरेट किया जाता है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड स्कीम को 8000 branches of public sector bank के थ्रू भी चलाया जाता है, पोस्ट ऑफिस के थ्रू भी चलाया जाता है। और जो डिपॉजिट स्कीम्स होती हैं रिटायरिंग एम्प्लॉयज के लिए, वो कुछ selected branches of public sector banks में ही चलाई जाती हैं। अभी के लिए सेविंग स्कीम बास्केट को देखा जाए तो 12 प्रकार के मेन स्मॉल सेविंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं। इनको Government of India बैक करता है। कहीं ना कहीं इन सेविंग स्कीम्स में Government of India अपना वजन डालता है। क्योंकि ये सेविंग स्कीम है, ये हमारा जो लोअर मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास है, कहीं ना कहीं लोअर क्लास है, उसका पैसा है, तो इस पैसे को सेफगार्ड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए सरकार इनको कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। आरबीआई और सेबी भी इनको रेगुलेट करती है। अब देखते हैं कि कौन-कौन से प्रकार की स्कीम्स हैं, उनके बारे में बेसिक जानकारी। पहली, इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स, ये एक प्रकार का म्यूचुअल फंड होती है। म्यूचुअल फंड क्या होता है? म्यूचुअल फंड में कुछ नहीं होता है दोस्तों, कुछ बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड मैनेजर्स बैठेंगे, कुछ इकोनॉमी की फील्ड में पढ़े लिखे लोग। वो क्या करेंगे कि बहुत सारी कंपनीज के शेयर्स को ऑब्जर्व करेंगे मार्केट में, और उन बहुत सारी कंपनीज के शेयर्स में अपने पोर्टफोलियो को थोड़ा-थोड़ा पैसा लगा देंगे। तो मान लीजिए उनके पास 100 करोड़ रुपया कमा है, पड़ा है, और होता ही है, अब किसी ने 2000 डाले, किसी ने 5000 डाले, पर कितने इन्वेस्ट करने वाले लोग हैं मार्केट में, तो कुल मिला के 100 करोड़ रुपए हो गया। तो उन्होंने मार्केट से 50-60 अलग-अलग कंपनीज के शेयर उठाए और इस 100 करोड़ में से 1 करोड़ एक में डाल दिया, 50 लाख किसी एक में डाल दिया, 2 करोड़ किसी एक में डाल दिया। तो इस प्रकार से एक पोर्टफोलियो बना दिया और अलग-अलग बॉन्ड्स में, अलग-अलग शेयर्स में अलग-अलग अमाउंट ऑफ पैसा इन्वेस्ट कर दिया। तो म्यूचुअल फंड्स में होता यह है कि आप अलग-अलग शेयर्स में जिनका पोटेंशियल नजर आ रहा है उसमें अलग-अलग अमाउंट आप उनके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से इन्वेस्ट कर देते हो, और फाइनली जो प्रॉफिट निकला उसमें से थोड़ा बहुत वो म्यूचुअल फंड कंपनी अपना काट लेती है, बाकी डिविडेंड के फॉर्म में या फिर रिटर्न के फॉर्म में उस पर्टिकुलर पर्सन को दे दिया जाता है जिसने पैसा इन्वेस्ट किया था उसकी इन्वेस्टमेंट के हिसाब से। तो ये जो ई एल एस एस होते हैं, इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स, यानी आपने अलग-अलग कंपनीज की इक्विटी में पैसा इन्वेस्ट किया।
इसमें एक लॉक इन पीरियड होता है लमसम तीन सालों का। हालांकि अलग अलग इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स के अपने अलग अलग लॉक इन पीरियड होते हैं। यहाँ पे जितना भी आप प्रॉफिट में कमाओगे उसके ऊपर कैपिटल गेन्स टैक्स आपको देना पड़ेगा। एक प्रकार का सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान है, एसआईपी है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट इसमें पाँच सौ रुपए की होती ही होती है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट। ये सबसे कॉमन फॉर्म है ना, आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है किसी भी बैंक की, आप ओपन करिए और फिक्स्ड डिपॉजिट करा लीजिए। फिक्स्ड डिपॉजिट एक प्रकार का टर्म डिपॉजिट होता है, मतलब ये डिमांड मनी नहीं है, ठीक है ना, डिमांड डिपॉजिट नहीं है, टर्म डिपॉजिट है। डिमांड डिपॉजिट में क्या होता है कि आप सीधे एटीएम में गए, कार्ड डाला, पैसा निकाल लिया। टर्म डिपॉजिट में आपका पैसा लॉक इन हो जाता है और अगर उस लॉक इन पीरियड को तोड़ के आप पैसा निकालते हो तो आपको थोड़ी बहुत पेनाल्टी देनी पड़ती है। तो फिक्स्ड डिपॉजिट की बात क्या है कि भाई फिक्स्ड टेन्योर के लिए आपका पैसा लॉक हो जाएगा, एक साल, दो साल, तीन साल, और एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी से आपके इंटरेस्ट को वापस किया जाए। तो जब भी आप कभी एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग में किसी भी और इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करके एफडी बनाओगे तो उसमें आपको ऑप्शंस देगा कि आप एक साल की एफडी चाहते हो, दो साल की एफडी चाहते हो, तीन साल की एफडी चाहते हो। फिर जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो आपको तीन महीने के बाद चाहिए या छह महीने के बाद चाहिए या पूरा साल के बाद चाहिए। तो इस प्रकार के बहुत प्रकार के ऑप्शंस मिलते हैं एफडी में। एफडी का अभी के लिए एक दो तीन साल की जो एफडीज बनती हैं उनमें जो इंटरेस्ट रेट है वो लगभग साढ़े पाँच परसेंट का है, बहुत कम है। इसको और कम कर दिया था सरकार ने, चार दशमलव चार परसेंट कर दिया था, लेकिन चूंकि रेट कट्स विड्रॉ कर लिए गए हैं तो अभी के लिए साढ़े पाँच परसेंट लगभग ही है। फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है public provident fund. Public provident fund एक government bank long term tax free scheme है। इस पब्लिक प्रोविडेंट फंड में आपका पैसा पंद्रह साल के लिए लॉक इन हो जाता है और पंद्रह साल खत्म होने के बाद आप पाँच पाँच साल के लिए अपने इस लॉक इन पीरियड को आगे बढ़ा सकते हो, लेकिन जबरदस्त रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। Seven percent, seven point one percent rate of interest बहुत ज्यादा होता है और पहले तो लगभग सेवन पॉइंट सेवन परसेंट मिलता है। आपको पता है जब कोरोना का लॉकडाउन लगा था उस समय पे और हाई थे इन Small Saving Schemes के रिटर्न रेट, ओके। लेकिन जब कोरोना का लॉकडाउन लग गया तो सरकार ने इन Small Saving Schemes के जो इंटरेस्ट रेट थे वो कम कर दिए और ज्यादा लोगों ने इसके ऊपर उंगली नहीं उठाई, क्योंकि उस समय पे इकॉनमी नीचे जा रही थी, सरकार के पास पैसे नहीं थे, तो लोगों ने भी समझा, ठीक है ना। लेकिन अब अगर और कम होंगे तो कहीं ना कहीं लोगों को प्रॉब्लम होगी। तो पीपीएफ एक ऐसी स्कीम है जहाँ ठीक ठाक लोग अपना पैसा डालते हैं, ओके। और ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे सेवन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट रेट अगर आपको सालाना मिलता है अपना पैसा लॉक होने के बाद, तो आप इन्फ्लेशन इफेक्ट से भी बचे हुए रहते हो और ओवरऑल कहीं ना कहीं आपका पैसा बढ़ ही रहा होता है। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट की बात की जाए, ये एक और प्रकार का पॉपुलर सेविंग स्कीम है, Government बैक्ड सेविंग स्कीम से। इसमें क्या होगा कि आप किसी एक पर्टिकुलर नियरेस्ट इस पोस्ट ऑफिस में जाओ और वहां पे जाके एक नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट खरीद लो। लोग क्या करते हैं, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट खरीद लेते हैं और अपने बैंक लॉकर में या किसी एक ऐसी जगह पे जहां पे उनकी चीजें सेफ गार्ड रहे हैं वहीं रख लेते हैं। पांच साल के लिए आपका पैसा लॉक हो जाता है, ओके। इसका जो इंटरेस्ट रेट है कि कितना देगी सरकार नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में, वो हर क्वार्टर के एंड पे डिसाइड किया जाता है।
ठीक है। लेकिन एक बार आपने किसी एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट रेट पे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट खरीद लिया तो फिर उस नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में जो आपको रिटर्न मिल रहा है वो कम नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पे सरकार नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के ऊपर इंटरेस्ट रेट कम होती है तो वो नए नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट पे होगा, पुराने जिस रेट पे बिके होंगे उतना ही आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं post office monthly income scheme, जो स्मॉल आप कह सकते हो लेवल के जो अर्निंग मेंबर्स है वो थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करना चाहें तो पंद्रह सौ रुपए से लेकर साढ़े चार लाख रुपए तक आप सालाना अपने पोस्ट ऑफिस के मंथली इनकम स्कीम के अकाउंट्स में डाल सकते हैं। और इससे होगा ये, देखिए क्या लिखा हुआ है, the account holder will be able to get a fixed monthly income in the form of interest credited to the savings accounts with the same post office. तो जो भी पैसा आपने इन्वेस्ट किया है उसमें जो भी आपका क्रेडिट इंटरेस्ट आ रहा होगा वो आपके सेविंग्स अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। केवल रेजिडेंट इंडियन सिटीजन्स के लिए ही post office monthly income scheme available है। वैसे ज़्यादातर लोग इसको ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं। एक इंपॉर्टेंट है सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम्स के नाम से पता कर सकते हैं कि सीनियर सिटीजन्स के लिए है तो वो लोग जो पचपन साल से साठ साल के हैं। पचपन साल वाले क्यों? क्योंकि कुछ लोग अर्ली रिटायरमेंट ले लेते हैं, वीआरएस ले लेते हैं, तो उन केसेस में भी सिटीजन सेविंग स्कीम का बेनिफिट मिलता है। एक डिपॉजिट डालने को मिलता है साल भर में, और आपको अपने रिटायरमेंट बेनिफिट एक बार मिल गए तो रिटायरमेंट बेनिफिट के अंदर एक महीने के अंदर आप पैसा यहाँ पे पार कर सकते हो। ज्यादातर होता ये है कि आप किसी पब्लिक सेक्टर में काम कर रहे हो तो पब्लिक सेक्टर में काम करने के बाद होता ही है कि जैसे कि आप बैंक से मैनेजर की पोस्ट पर से रिटायर हो गए तो पचास साठ लाख रुपए कुछ कैश मिलता है बैंक ओनर्स को, तो लोग क्या करते हैं कि अपना वो पूरा का पूरा पैसा इस सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में डाल देते हैं और इसका ब्याज खाते हैं। पचास साठ लाख रुपए का ब्याज ही यहाँ पे पचास साठ हजार रुपए महीने का बन जाता है। इसलिए सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम वाला ऑप्शन काफी पसंद आता है और उस पर इंटरेस्ट रेट भी तगड़ा है। इस इंटरेस्ट रेट को भी नहीं छोड़ रही थी सरकार, कम करना चाह रही थी। फिर एक मैकेनिज्म है किसान विकास पत्र, ठीक है। किसान विकास पत्र में क्या होता है कि एक fixed rate small saving scheme है, आपका 113 महीने के लिए पैसा लॉक इन हो जाएगा, रेट मिलेगा आपको 6.9%। तो जो आपका पैसा है ना वो 9 साल और 5 महीने बाद दुगना हो जाएगा। ये किसान विकास पत्र का लॉजिक है। मुझे याद है जब ये किसान विकास पत्र लॉन्च हुए थे तब ये पैसा दुगना होता था 100 महीने में, अब ये दुगना होगा 113 महीने में। फिर एक और स्कीम है सुकन्या समृद्धि योजना, काफी फेमस स्कीम है। तो भैया गर्ल चाइल्ड के पेरेंट्स, जब बच्चा 10 साल से कम का हो तब भाई यहाँ पे सुकन्या समृद्धि अकाउंट उसका खोला जा सकता है। इसमें पेरेंट्स को 15 साल तक उसमें पैसा डालना पड़ेगा। इंडिविजुअल्स ढाई सौ रुपए से लेके डेढ़ लाख रुपए तक पर एनम यहाँ पे डाल सकते हैं। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है वो 7.6% मिल रहा है। और सोचिए यहाँ पे एक घर के अंदर आप कह सकते हो कि दो गर्ल चिल्ड्रन को ही यहाँ पे बेनिफिट मिलेंगे, तीसरे गर्ल चिल्ड्रन को यहाँ पे बेनिफिट नहीं मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं कि आप बच्चे पैदा ही करते जा रहे हो, सुकन्या समृद्धि योजना में अकाउंट खोलते ही जा रहे हो। ओके, फिर जब आपने अकाउंट खोला उसके 21 साल तक इस अकाउंट का टेन्योर रहता है, या फिर उस बच्ची की शादी अगर 18 साल के बाद अगर आप कर देते हो, जब तक उसकी शादी हो जाती है तब तक इस अकाउंट का टेन्योर रहता है। 18 साल की जब वो लड़की हो जाती है तो उसके हायर एजुकेशन को मीट करने के लिए आप 50% सम इस सुकन्या समृद्धि योजना से निकाल सकते हो। तो मतलब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट स्कीम्स हैं ये, तभी इसमें इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। फिर बात कर लीजिए अटल पेंशन योजना की। तो अटल पेंशन योजना welfare of the weaker sections के लिए बनाई गई थी, खासकर वो जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स से हैं। तो भाई वो इंडिविजुअल्स जो 18 से 40 साल की एज ग्रुप में आते हैं वो अटल पेंशन योजना का फायदा उठा सकते हैं। 20 साल के लिए कम से कम आपको प्रीमियम देना होगा और आपको जो मंथली पेंशन मिलेगी वो एक हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक की मिल सकती है। इस बात पे डिपेंड करता है कि आप अभी के लिए कितना पैसा कंट्रीब्यूट कर रहे हो सालाना, ठीक है। सरकार भी इसमें आपका कंट्रीब्यूटेड पैसा का 50% या फिर एक हज़ार रुपये प्रति एनम डालेगी, जो भी कम होगा। तो अटल पेंशन योजना के अंदर जब आप 60 साल के हो जाओगे तो आपको एक हज़ार रुपये मिनिमम या मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये की पेंशन मिल सकती है अगर आप अटल पेंशन योजना के अंदर एनरोल कराते हो। और फाइनली जो स्कीम आती है वो है नेशनल पेंशन स्कीम। ज़्यादातर जो केंद्र सरकार के एम्प्लॉयज होते हैं वो नेशनल पेंशन स्कीम के अंदर आते हैं। नेशनल पेंशन स्कीम कल की डेट में अगर आप I S I P S बनोगे आप भी नेशनल पेंशन स्कीम के अंदर ही आओगे। इस नेशनल पेंशन स्कीम को सेंट्रल Government के एम्प्लॉयज, स्टेट Government के एम्प्लॉयज, इवन प्राइवेट एम्प्लॉयज के लिए भी है। और एनपीएस के बहुत फॉर्म्स हैं, एनपीएस टायर वन अकाउंट है, टायर टू अकाउंट है, डिपेंड करता है कि आप कौन सा खोलना चाहते हो। अगर आप किसी Government जॉब में हो तो आपको टीयर वन अकाउंट खोलना पड़ेगा, टीयर टू अकाउंट आप चाहो तो खोल सकते हो। 18 साल से लेके 60 साल का कोई भी इंडिविजुअल अपना एनपीएस अकाउंट खुलवा सकता है। इसमें जो भी आपकी मंथली सैलरी होगी उसका कुछ परसेंट पैसा कंट्रीब्यूट किया जाएगा आपके द्वारा और उसके इक्विवेलेंट जो कंट्रीब्यूशन है वो आपका एम्प्लॉयर डालेगा। तो कल की डेट में जब आप Government जॉब में जाओगे ना तो सात हजार रुपये अगर आपके अकाउंट से कट रहा होगा ना, एनपीएस में जा रहा होगा, तो सात हजार या आठ हजार लगभग आपका सरकार डाल रही होगी, ठीक है ना। Government के केस में चौदह percent of the basic pay सरकार डालती है और बाकी एम्प्लॉयज में लगभग प्राइवेट में आप कह सकते हो कि दस percent of the basic pay सरकार डालती है। फिर बात कर लीजिए एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड। अभी देखिए जैसे एनपीएस स्कीम हो गई, कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं या कंपनीज होती हैं जो ईपीएफओ के अंदर आती हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आती है, उन्होंने ईपीएफ स्कीम को ले रखा है। तो ऐसे केसेस में किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करो जहां पे आपने ईपीएफ स्कीम ले रखा है, तो वहां पे जो आपका एम्प्लॉयर होगा वो आपके ईपीएफ अकाउंट में पैसा डालेगा और थोड़ा बहुत पैसा आप अपने ईपीएफ अकाउंट डालोगे, तो कुछ कुछ एनपीएस जैसा ही है, ठीक है ना, बट ऑर्गेनाइजेशन अलग है। न्यू पेंशन स्कीम का सिस्टम अलग है, ईपीएफ का सिस्टम अलग है। तो अगर आप ईपीएफ में आते होगे तो एनपीएस में शायद आपका नहीं होगा, एनपीएस में होगा तो ईपीएफ में आपका नहीं होगा। तो ईपीएफओ में क्या होगा कि आपका ये जो, अच्छा इसका एक एग्जाम भी होता है यूपीएससी में, assistant provident fund commissioner EPFO का एग्जाम होता है, यूपीएससी की डायरेक्टली पोस्ट है, तो बहुत सारे लोग आप में से उसका एग्जाम भी दोगे जब भी इसकी वो निकलेगी, नोटिफिकेशन निकलेगी, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि an employer and employ covered under EPF have to mandatorily contribute to provident fund account in the name of the employer. मतलब कि जो प्रोविडेंट फंड का अकाउंट है उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय का, उसमें वो एम्प्लॉयर भी थोड़ा पैसा डालेगा और एम्प्लॉय भी थोड़ा पैसा डालेगा। ये भी लॉन्ग टर्म रिटायरमेंट प्लानिंग ही है जिस प्रकार का एनपीएस होता है। और एक चीज होती है वॉलंटरी प्रोविडेंट फंड, मतलब कि आपके अकाउंट में आप अपने एंड से थोड़ा और पैसा डालना चाहते हो प्रोविडेंट फंड में तो आप डाल सकते हो। फिर प्रधानमंत्री जनधन योजना, यहाँ पे क्या है भाई, तो भाई ये एक टेलर मेड स्कीम है, सेविंग स्कीम है वो उन लोगों के लिए जो पॉवर्टी लाइन के नीचे आते हैं। ओके, यहाँ पे बेसिकली उन लोगों को डिजिटल ब्रैकेट में लाने की कोशिश की जा रही है। तो जो लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे उनका जनधन अकाउंट खुलता है तो उनको 1 लाख का इंश्योरेंस कवर मिलेगा, ठीक है, लाइफ कवर मिलेगा 30,000 रुपए का, जो कि पेएबल होगा on the death of the beneficiary. तो एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर 1 लाख का, लाइफ इंश्योरेंस कवर 30,000 का। तो आप कह सकते हो एक प्रकार की सेविंग स्कीम ही हो गई, कुछ बेनिफिट मिल रहा है तो स्कीम ही हो गई एक प्रकार की। और एक है यहाँ पे deposit scheme for retiring government employees. ये जो सेविंग स्कीम है it is limited to retiring public sector employees. आपको एक अकाउंट खोलना पड़ेगा किसी बैंक के साथ या किसी पोस्ट ऑफिस के साथ। Within 3 months from the receipt of your retirement benefits, आपको रिटायरमेंट बेनिफिट्स मिले उसके 3 महीने के अंदर बैंक या पोस्ट ऑफिस के साथ अपना अकाउंट खोलो और आपको जो भी इंटरेस्ट मिलेगा इस अकाउंट के अंदर पैसा डालने के लिए वो हाफ ईयरली बेसिस पे मिलेगा, या तो 30 जून को आएगा या 31 दिसंबर को आएगा, 6-6 महीने के गैप पे। अब यह सवाल उठता है कि ये सेविंग स्कीम्स में इन्वेस्ट करना क्यों जरूरी है। सेफ्टी, सारा पैसा अपने हाथ में रखोगे तो उल्टी सीधी जगह उड़ा दोगे, सेविंग स्कीम्स में डाल दोगे तो फ्यूचर के लिए कुछ बचा रह जाएगा। वही बात है, रिटायरमेंट फंड भी कुछ उस प्रकार का ही है। पहली बात तो लिक्विड मनी अपने पास रहना सेफ नहीं है, एक लिमिट से ज्यादा पैसा अपने पास रखना सेफ नहीं है। अगर आप कहीं लॉक इन करके रखते हो तो आपने उसको सेव करके रख रखा है, आपके पास एक अच्छा खासा रिटायरमेंट कॉर्पस होगा। जब आप रिटायर हो जाओगे, बूढ़े हो जाओगे, आपको किसी के ऊपर भी डिपेंड होने की जरूरत नहीं, बची कुची जिंदगी अच्छे से काट सकते हो। फिर लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स, जब आप पैसा इन्वेस्ट होते हो तो आपका पैसा मल्टीप्लाई होता जाता है, आपके उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलता जाता है और लॉन्गर टर्म में जो इंटरेस्ट है वो कंपाउंड होकर काफी बड़े अमाउंट में आपको मिलता है। तो 60 साल तक अगर आप अर्ली इन्वेस्ट करना शुरू करो, 20-25 साल की उम्र पे ही आपने पैसा डालना शुरू कर दिया है, तो 60 साल पे आपको एक बड़ा सम मिलेगा। हालांकि कुछ लोगों के सोचने का तरीका अलग होता है, कुछ लोग इतने लंबे लेवल की प्लानिंग नहीं करते, बट चूंकि Small Saving Schemes हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये एक नॉर्मल मिडिल क्लास सोच रखने वाले इंसान के लिए है। तो एक नॉर्मल मिडिल क्लास सोच रखने वाला इंसान इसी प्रकार से सोचता है कि थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करो, और 60 साल पे आपको रिटायरमेंट बेनिफिट मिलेगा। एक एंटरप्रेन्योर कैसे खोलेगा कि एक इंश्योरेंस कंपनी खोल दो और उस इंश्योरेंस कंपनी में पैसा डलवाओ, हम अभी पैसा कमाएंगे। तो सोच सोच पे डिपेंड करता है आपकी सोच कैसी है। तो this is basically small saving schemes. तो यहाँ पे इस प्रकार की सोच होती है कि आपने थोड़ा थोड़ा पैसा डाला, 60 साल पे आपको बड़ा पैसा मिल गया। प्लस इन सब पैसों से आपको टैक्स सेविंग हो सकती है। आपको पता है कि section 80 C of the income tax के अंदर सालाना आप 1.5 लाख रुपए तक की कमाई का एग्जेम्पशन ले सकते हो अगर आप किसी एक ऐसी स्कीम में अपना पैसा डाल देते हो तो। और ऑब्वियस सी बात है, चूंकि पैसा आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो तो उल्टा सीधा एक्स्ट्रा पैसा आपके हाथ में नहीं है, तो आप अपने नेसेसरी एक्सपेंसेस ही करोगे, अननेसेसरी एक्सपेंसेस, अननेसेसरी एक्सपेंडिचर को अवॉइड करोगे। अब फाइनली हम लोग आते हैं NSSF पे, नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के बारे में। ये नेशनल स्मॉल सेविंग फंड वो बॉडी है जिसमें सारा पैसा Small Saving Schemes का जाता है। इस NSSF को 1919 में within the public account of India बनाया गया था। इसको एडमिनिस्टर किया जाता है ministry of finance government of India द्वारा। और रूल्स क्या है इसके लिए? National small saving fund custody investment rule 2001, जो कि डिराइव होते हैं आर्टिकल 283 क्लॉज 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ये जितनी इंफॉर्मेशन मैंने आप, आपको बताई है इंपॉर्टेंट है। NSSF से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है और अगर आप ये इंफॉर्मेशन कोट करते हो आपको कहीं ना कहीं नंबर एक्स्ट्रा मिल सकते हैं। ठीक है, तो वापस आते हैं। ये जो NSSF है, जितना भी पैसा आपने स्मॉल सेविंग स्कीम में डाला है वो सब इस NSSF में जाएगा। और जितना भी पैसा लोग क्लेम कर रहे हैं, जैसे कोई रिटायर हो गया उसको पूरा बड़ा पैसा मिलना है तो उसका पैसा भी इसी NSS से निकलेगा। और सरकारी मतलब केंद्र सरकार के लिए और राज्य सरकार के लिए फाइनेंस का NSSF एक बहुत बड़ा जरिया होता है। अब NSSF से रिलेटेड मैं एक वीडियो आपके लिए ऑलरेडी बना चुका हूं। NSSF का इस्तेमाल किस प्रकार से सरकार करती है, मैंने एक वीडियो बनाया था फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को लेके। उसका टाइटल था from where does FCI gets money for MSP crops procurement. हुआ यह था कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को सरकार ये बोलती थी कि तुम NSSF से पैसा उधार ले लो और फूड सब्सिडी को फाइनेंस कर दो। होता ही आपको पता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस वाला प्रोक्योरमेंट करती है सरकार। अभी सरकार पैसा कहां से लाएगी फार्मर से इतना ग्रेन खरीदने के लिए? तो सरकार ने फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से बोला कि तुम NSSF से उधार ले लो। तो भाई फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने NSSF से उधार ले लिया। NSSF से उधार जो पैसा लिया गया वो हमारी फिस्कल डेफिसिट में शो नहीं हुआ, लेकिन उधार तो उधार है ना, है तो वो लोगों का पैसा ना जो उन्होंने अपना एफडी में वगैरह में डाल रखा है। इसीलिए सरकार की इस चीज के ऊपर काफी क्रिटिसाइज किया गया। तो how food corporation of India finances its MSP procurement, role of NSSF, इसके लिए जो मैंने वीडियो बनाई है उस वीडियो को जरूर देख लीजिए जाके। टाइटल है FCI gets money for MSP from NSSF। NSSF money FCI के साथ मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए आपको मिल जाएगा। तो कुल मिला के ये जो NSSF है, नेशनल स्मॉल सेविंग फंड है, ये सरकार के लिए भी पैसे का एक सोर्स है।
NSSF में आपने अपना पैसा डाला, चाहे आपने एफडी से डाला, चाहे पीपीएफ से डाला, चाहे ईपीएफ से डाला, उससे फर्क नहीं पड़ता है। उस फंड में पैसा पहुंचा, अभी वो पैसा सरकार के पास पहुंचेगा। कैसे? चूंकि सरकार ट्रेजरी बिल इशू करती, सरकार गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू करती, तो ये जो NSSF है ना, वो सरकार के ट्रेजरी बिल्स और गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद लेता है, पैसा सरकार को दे देता है और पैसा उसके ऊपर इंटरेस्ट पे करती रहती है सरकार। समझ गया बात को? तो केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, उसके लिए जो पैसा NSSF में है ये फाइनेंसिंग का एक सोर्स है। अभी केंद्र सरकार तक के लिए तो ठीक है, लेकिन राज्य सरकारों के लिए ऐसे बोला जाता है कि राज्य सरकारों को अगर मार्केट से पैसा उठाना पड़े तो सस्ता पड़ता है, NSSF से पैसा उठाना पड़े तो महंगा पड़ता है। इसके लिए चौथी फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन आई, चूंकि स्टेट गवर्नमेंट्स अगर मार्केट से पैसा उठाती हैं और NSSF से पैसा उठाती तो NSSF से पैसा उठाना एक्सपेंसिव पड़ता है और मार्केट से पैसा उठाना सस्ता पड़ता है। तो अगर राज्य की सरकारों को मार्केट से सस्ता पड़ रहा है तो मार्केट से पैसा उठाना चाहिए, वो NSSF से पैसा क्यों उठा रही है? तो यूनियन कैबिनेट ने फरवरी 2015 में बोला कि हम इसके ऊपर बातचीत करेंगे और फाइनली अरुणाचल प्रदेश, दिल्ली, केरला और मध्य प्रदेश, इन चार स्टेट्स को छोड़ के बाकी सारी स्टेट्स ने मार्केट से पैसा उठाना शुरू कर दिया है, वो NSSF से पैसा नहीं उठाती। लेकिन अभी के लिए चार स्टेट्स ऐसी हैं, केरला, दिल्ली, अरुणाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश, जो कि NSSF से पैसा उठाती है, चूंकि मार्केट के रिस्पेक्ट में उनको NSSF से पैसा सस्ता पड़ता है। तो ओवरऑल ये Small Saving Schemes क्या-क्या हैं, इनका पैसा कहाँ जाता है, ये पैसा कैसे कमाती हैं, ये पूरा तरीका मैंने आपको बता दिया। इसके साथ साथ जो FCI और NSSF वाली मैंने वीडियो बनाई थी ना, वो भी देख लीजिए, तो ओवरऑल होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी इस टॉपिक की आपको। So thank you for watching. Topic लंबा जरूर हो गया है, बट समझाने के पर्सपेक्टिव से चीज़ें थोड़ी डिटेल में समझानी पड़ती हैं। Have a great day, good bye. Video को लाइक जरूर कर देना।